Hello Fujoshis, welcome back to my channel Fujoshi World. आज मैं आपके लिए Japanese BL drama Our Dinning Table का स्पेशल एपिसोड लेकर आई हूँ। अगर अभी तक आपने ये ड्रामा नहीं देखा है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, please do check it out. Well well guys, जिस तरह से आप सरप्राइज हो Our Dinning Table का स्पेशल एपिसोड देखकर, उसी तरह से मैं भी हूँ। आप लोग की तरह ये एपिसोड मेरे लिए भी अनएक्सपेक्टेड था, बट कंप्लेन कौन ही कर रहा है, मैं तो बहुत खुश हूँ इस सरप्राइज से। वैसे भी पिछले बार युताका और मिनोरू को बाय बोलकर मेरा दिल नहीं भरा था एंड I am sure आपका भी मन नहीं किया होगा उन्हें बाय बोलने का। सो let's see युताका और मिनोरू के कपल्स बनने के बाद उनके लाइफ में क्या चल रहा है। So without further ado let's get into the video. Episode के शुरुआत में हम देखते हैं कि सभी लोग ताने का बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए ट्रिप पर आते हैं और अपने लिए एक घर बुक करते हैं। सभी को घर बहुत पसंद आता है, पर ताने को जो चीज़ सबसे अच्छी लगती है वो कमरे के ऊपर जो एक छोटा सा कमरा है वो, जहाँ पर ताने आज रात सोने का प्लान बनाता है। युताका का चेहरा बता रहा होता है कि वो यहाँ आकर कितना एक्साइटेड है। युताका मिनोरू से कहता है कि वो पहली बार ऐसी जगह पर आया है। युताका को खुश देखकर मिनोरू भी बहुत खुश होता है। उसके बाद वो लोग लंच करने जाते हैं। तानी सबसे कहता है कि वो लोग उसके वजह से इस हॉलिडे पर आए हैं, अगर उसका बर्थडे नहीं होता तो वो लोग यहाँ पर नहीं आ पाते। युताका इस ट्रिप के लिए तानी को thank you बोलते हैं। खाना खाने के बाद सबका पेट भर जाता है। मिनोरू युताका को उनके साथ इस ट्रिप पर आने के लिए thank you बोलता है। युताका भी मिनोरू को इसे इनवाइट करने के लिए thank you बोलता है। मिनोरू बहुत खुश होता है कि वो लोग इस तरह ताने का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। मिनोरू युताका से कुछ कहने वाला होता है कि तभी युताका को ओहाता रे का कॉल आ जाता है और वो उससे बात करने के लिए बाहर चला जाता है। युताका को बात करने में बहुत समय लग रहा होता है, इसलिए मिनोरू बालकनी से देखता है कि युताका रे से हंस हंस कर बातें कर रहा है। ये देखकर मिनोरू मुंह फुला लेता है। मिनोरू के पापा भी समझ जाते हैं कि मिनोरू को जलन हो रही है। वो मिनोरू का मजाक भी उड़ाते हैं, पर मिनोरू इस बात से इनकार करता है और बच्चों की तरह मुंह फुलाकर बैठ जाता है। तभी युताका वहां आता है और देर करने के लिए मिनोरू से माफी मांगता है। उसके बाद वो पूछता है कि मिनोरू उससे कुछ देर पहले क्या कहने वाला था। मिनोरू झूठ बोलता है कि वो भूल गया है कि वो क्या कहने वाला था। खाना खाने के बाद ताने सभी को हॉट स्प्रिंग चलने को कहता है, जिसका वो लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। ताने अपने पापा के साथ सबसे पहले स्विमिंग पूल में उतरता है। अंदर बाथरूम में मिनोरू अपने कपड़े बदल ही रहा होता है कि तभी युताका के फोन पर रे का मैसेज देखकर वो चौंक जाता है। रे ने मैसेज में बस इतना ही लिखा होता है कि उसे भी ये पसंद है।
यही मैसेज पढ़कर मिनोरू को गलतफहमी हो जाती है और वो पूरे समय तक सभी से दूर मुंह फुलाकर बैठा होता है। उन दोनों को अकेले में बात करने देने के लिए मिनोरू के पापा ताने को बाहर नहाने के लिए ले जाते हैं, क्योंकि बाहर भी स्विमिंग पूल थी। मिनोरू को इस तरह देखकर युताका मिनोरू के पास आता और पूछता है कि क्या वो गुस्सा है। मिनोरू कुछ भी नहीं बोलता है। नहाने के बाद मिनोरू और उसके पापा रात का खाना बनाने के लिए बाजार सामान लेने चले जाते हैं और ताने और युताका घर पर ही रुकते हैं। मिनोरू का मुंह अभी भी बच्चों की तरह फूला हुआ होता है, जिसे देखकर उसके पापा कहते हैं कि जब वो नाराज होता है तो अपनी माँ की तरह बर्ताव करता है। सभी के जाने के बाद ताने को नींद आने लगती है, इसलिए वो ताने को सुलाने के लिए ले जाता है। युताका अभी भी मिनोरू के बारे में सोच रहा होता है। उसे समझ नहीं आता कि मिनोरू इतना अपसेट क्यों है। इस बारे में वो ताने से पूछता है कि क्या उसे पता है कि मिनोरू को क्या हुआ है। ताने आधा नींद में होता है, फिर भी वो युताका को बताता है कि मिनोरू ने उसके लिए एक लेटर लिखा है, उसने उसे सभी चीज़ों के लिए thank you बोला। इतना कहकर ताने सो जाता है। युताका को ऐसा लगता है कि अगर मिनोरू उसे सभी चीज़ों के लिए thank you बोल रहा है, इसका मतलब वो उसे ब्रेकअप करना चाहता है। इस ख्याल से ही युताका डर जाता है। थोड़ी देर के बाद मिनोरू सामान लेकर वापस आता है। युताका के पूछने पर मिनोरू बताता है कि उसके पापा दुकान से ताने का केक लेने गए हैं। इस वक्त मिनोरू और युताका कमरे में अकेले होते हैं। दोनों बहुत ऑकवर्ड फील करते हैं। इसी ऑकवर्डनेस को दूर करने के लिए मिनोरू युताका को बर्थडे पार्टी में सजाने का सामान देता है जो वो गाड़ी में भूल गया था। युताका भी नॉर्मल बर्ताव करने की कोशिश करता है और कहता है कि जब ताने ये सारा सामान देखेगा तो वो बहुत खुश होगा। युताका को नॉर्मल बर्ताव करता देख मिनोरू को समझ नहीं आता है कि वो उससे क्या बोले। उसने खुद कभी नहीं सोचा था कि युताका किसी और को इस तरह का मैसेज भेजेगा। फ्रस्ट्रेशन में मिनोरू जोर से चिल्ला देता है, जिससे युताका डर जाता है और पूछता है कि उसे क्या हुआ है। मिनोरू झूठ बोलता है कि उसने एक कीड़ा देख लिया था। उसके बाद वो लोग बर्थडे लेटर्स फुलाने लगते हैं। युताका को एहसास हो जाता है कि मिनोरू कीड़े को देखकर तो नहीं चिल्लाया था और सोचता है कि शायद वो किसी बात को लेकर स्ट्रेस था या फिर शायद मिनोरू से ब्रेकअप करना चाहता है, इसलिए वो उसे इन्वॉल्व नहीं कर रहा है। कमरे में इतनी शांति होती है कि मिनोरू अनकंफर्टेबल फील करने लगता है। वो मैसेजेस के बारे में युताका से पूछने वाला होता है कि तभी वो देखता है कि युताका ने बैड डे वाला लेटर्स फुलाया है। मिनोरू बिना कुछ कहे बाहर चला जाता है। युताका भी उसके पीछे पीछे जाता है और मिनोरू से पूछता है कि उसे क्या हुआ है और उसने अंदर कमरे में क्या देखा था, क्या वो अक्सर कुछ देखते रहता है। युताका की बातें मिनोरू को समझ में नहीं आती है। युताका को लगता है कि मिनोरू शायद बहुत डरा हुआ है, जिस पर मिनोरू कहता है कि वो डरा हुआ नहीं है, वो बस कंफ्यूज है। मिनोरू की जलन फिर से बाहर आने लगती है। उसे समझ नहीं आता कि वो अपनी बातों को युताका को कैसे समझाए।
दोनों बात करने के लिए बालकनी में जाते हैं, जहां युताका मिनोरू से पूछता है कि वो उससे क्या कह रहा था। तभी युताका को फिर से रे का मैसेज आता है। इस बार मिनोरू युताका से पूछ ही देता है कि वो उससे क्या छुपा रहा है, आज उसने किसी से पूरे दिन बात किया है। युताका कहता है कि हाँ ये सच है, पर ये बात इतनी ज़रूरी नहीं थी कि बताया जाए। मिनोरू बच्चे की तरह मुंह फुलाकर पूछता है कि क्या उनके बीच कुछ चल रहा है, यानी कि क्या वो लोग एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। ये सुनकर युताका चौंक जाता है। मिनोरू कहता है कि उसने उन लोगों के मैसेजेस देखे हैं जिसमें वो लोग पसंद की बात कर रहे थे। थोड़ी देर सोचने के बाद युताका को ध्यान में आता है कि मिनोरू उसके और रे के मैसेजेस के बारे में बात कर रहा है। युताका अंदर जाता है और कुछ लेकर आता है, पर उसे देने से पहले युताका मिनोरू को इस तरह परेशान करने के लिए माफ़ी मांगता है और बताता है कि ये सब बस एक गलत फहमी थी। उसके बाद वो मिनोरू को उसके एनिवर्सरी का गिफ्ट देता है। दरअसल आज उन लोगों को पहली बार मिले एक साल हो गया है। युताका को अपनी पसंद पर भरोसा नहीं था, इसलिए वो रे से बस पूछ रहा था कि मिनोरू के लिए ये गिफ्ट में देने के लिए लंच बॉक्स ठीक रहेगा कि नहीं। रे ने उससे कहा था कि जो चीज़ मिनोरू को खुश करेगी वो कोई पॉपुलर चीज़ नहीं होगी, बल्कि वो होगी जो वो उसे देना चाहता है। युताका मिनोरू को वो मैसेजेस दिखा भी देता है जिसमें वो लोग लंच बॉक्स के बारे में बात कर रहे थे। लंच बॉक्स देखकर मिनोरू बहुत खुश होता है, पर उसे अपने किए पर शर्मिंदा भी होता है, इसलिए वो युताका से सॉरी बोलता है। अब जब इनके बीच की गलतफहमी ठीक हो जाती है तो युताका उससे पूछता है कि आज लंच के दौरान वो उससे क्या कहने वाला था। मिनोरू बताता है कि वो अगले साल कॉलेज फिर से ज्वाइन करने की सोच रहा है, क्योंकि ताने अब बड़ा हो चुका है, वो अपना ख्याल खुद रख पा रहा है। युताका के पास जॉब है और वो इंडिपेंडेंट भी है, जबकि वो बस एक स्टूडेंट ही है। मिनोरू को समझ में नहीं आता है कि इसे पढ़ाई पूरी तरह से छोड़कर काम करना चाहिए या फिर अपनी पढ़ाई जारी रखनी चाहिए, लेकिन वो युताका को यकीन दिलाता है कि वो जो भी करेगा वो बेस्ट करेगा। मिनोरू युताका को वो लेटर देता है जिसमें उसने उसे thank you कहा था। लेटर्स देते वक्त मिनोरू पूछता है कि क्या वो लोग हमेशा इस तरह साथ रह सकते हैं। युताका लेटर पढ़ता है, तभी मिनोरू कहता है कि अगर वो चाहे तो लेटर्स पढ़ने के बाद फेंक भी सकता है। युताका झट से बोलता है कि वो इस लेटर को कभी नहीं फेंकेगा और हमेशा अपने पास रखेगा, साथ ही साथ वो हमेशा मिनोरू के साथ रहेगा। आगे युताका कहता है कि मिनोरू जो भी करने का सोचेगा वो उसमें हमेशा उसका साथ देगा। ये सुनकर मिनोरू इमोशनल हो जाता है और कहता है कि वो हमेशा इस लंच बॉक्स को अपने कॉलेज ले जाएगा। उसके बाद वो लोग मिलकर ताने का बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं। तो इस तरह फाइनली समय हो गया है युताका और मिनोरू को आखिरी बार अलविदा कहने का। I hope आपको ये ड्रामा बहुत पसंद आई होगी, साथ ही साथ ये स्पेशल एपिसोड देखकर आपको भी बहुत मजा आया होगा मेरी तरह।